नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही खूबसूरत सिंथेटिक साड़ी या पुरानी चुन्नी जो भी हो, उसको जो हम यूज नहीं करते हैं, उसको फेंक देते हैं, उससे आज हम बहुत ही खूबसूरत पायदान बनाने के लिए बताएंगे। आपका जो साड़ी है या चुन्नी है उसको आप फेंकते हैं तो उसको हम यूज करने आपको बताएंगे। तो आज हम देखिए आपके कहने पर, आप लोगों के फरमाइश पर हम आज आपको चौकोर पायदान बनाने बता रहे हैं। गोल पायदान मैंने बहुत सारा अपने चैनल पर दे रखे हैं, तो आज हम आपको चौकोर पायदान बनाने के लिए बताते हैं। ये भी बहुत ही आसान है बनाना। और देखिए ये साड़ी से हम इसको बनाते जाएंगे। तो देखिए ये जितना बड़ा चाहेंगे उतना बड़ा हम चौकोर बढ़ाते जाएंगे, जितना हम चाहें इससे और आगे बनाए बना सकते हैं। बस सिर्फ देखिए इसको लेना है, ये एकदम आसान है। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि पतला पतला साड़ी का फाड़ लेंगे, एकदम पतला पतला धागा बना लेंगे। इसको फाड़ फाड़ करके इससे धागा बना लेंगे। और धागा बनाने के बाद देखिए हम इसका गोला बना लिए हैं। धागा जैसे बनाते हैं उसके बाद इसको हम गोला बना लिए। ये धागा देखिए कितना पतला हम फाड़े हैं, इतना पतला ही आपको फाड़ना है। देखिए इतना पतला पतला फाड़ना है ताकि जो है आपका आराम से क्रोशिया चल सके उस पर। सबसे पहले देखिए धागा का एक सिरा लेंगे। एक सिरा लेने के बाद इस पे हम इस तरह से एक गांठ बना देंगे। देखिए ऐसे एक फंदा टाइप का बना देंगे, इस तरह से बन गया। अब इस फंदा पे ऐसे क्रोशिया को ऐसे टाइट कर देंगे थोड़ा सा, देखिए इस तरह से, ताकि फंदा से हमारा ये धागा जो है निकल जाए। अब इसको हम इस तरह से लेंगे और यहाँ पर से देखिए ऐसे क्रोशिया को ऐसे फंसाएंगे और इसको ऐसे करके निकाल लेंगे। देखिए एक, फिर इसको देखिए ऐसे दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। दस बार देखिए ऐसे हम निकाल लिए हैं, दस चेन बना लिए हैं। दस चेन बनाने के बाद हम देखिए ये जो है चेन, इस पे हम तीन चेन बनाएंगे। ये जो ये इस चेन को छोड़ करके इस चेन पर हम तीन चेन बनाएंगे। देखिए इस तरह से एक हो गया, फिर उसी चेन पे बनाएंगे, दो हो गया, फिर उसी चेन पर एक और बनाएंगे, तीन चेन बना लेंगे एक चेन पर। अब देखिए आगे के चेन पे फिर उस तरह एक चेन बनाएंगे। अब इस तरह से यहाँ से लेके यहाँ तक पर एक एक चेन बनाते जाएंगे। ऐसे बना लिए, फिर देखिए इस पर ऐसे बनाए, फिर उसके आगे वाला में बनाएंगे, फिर उसके आगे वाले में बनाएंगे, देखिए फिर इसके आगे वाले में बनाएंगे। यहाँ देखिए हम धागा को क्रोशिया पे नहीं लपेटेंगे, सिर्फ हाफ क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से लिए और इसको ऐसे निकाल देंगे। अब देखिए ये लास्ट वाला बचा है, तो लास्ट वाला में जो है हम फिर तीन चेन बनाएंगे। इसमें हम तीन चेन बना देंगे लास्ट वाला में। एक हो गया, दो हो गया और एक, तीन चेन हो गया। ये हो गया हमारा एक तरफ का, एक लाइन का हमारा बन गया। अब हम दूसरा लाइन इस पे ही शुरू करेंगे। तो हम क्या करेंगे, जहाँ पर तीन चेन जो बनाए हैं उसके इस तरफ में फिर से हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे। देखिए इसमें एक, दो और एक, तीन, तीन चेन बना लिए। फिर इसमें अब फिर एक एक चेन करके यहाँ लास्ट तक जाएंगे। तो हम यहाँ से यहाँ तक बना लेते हैं। अब देखिए यहाँ तक हम बना लिए हैं, यहाँ से लेकर के यहाँ तक बना लिए। अब लास्ट में जब आ गए हैं तो जो लास्ट वाला है इस पे हम तीन चेन बनाएंगे। तो एक बना लिए हैं और यहाँ पर देखिए दो बन गया और फिर इसी चेन पर एक और बनाएंगे, तीन चेन बना लेंगे इस पे। देखिए यहाँ पर तीन चेन बना लिए हैं। अब यहाँ पर जो हम तीन चेन बनाए हैं उसके सबसे पहला वाला चेन के आगे वाला देखिए यहाँ पर पूरा चेन नहीं लेंगे, आगे वाला को लेंगे और इस पे हम एक चेन बनाएंगे इस तरह। अब देखिए इसके आगे वाला चेन पर यानी कि बीच वाला चेन पर इस पे फिर तीन चेन बनाएंगे, एक, फिर उसी चेन में बनाएंगे, दो, फिर उसी चेन पे बनाएंगे, तीन, तीन चेन बना लिए। अब फिर इसके आगे वाला में देखिए सिर्फ आगे वाला चेन ले रहे हैं हम, इससे क्या होगा, हल्का लगेगा बनाने में आपको। इस तरह से लिए। फिर देखिए इसके आगे वाला चेन में लेंगे और इस तरह से चेन बनाते जाएंगे। अब ये चेन हम यहाँ तक बनाएंगे, जहाँ तक कि तीन, एक चेन पर तीन चेन बनाए हैं वहाँ तक हम बनाएंगे। तो यहाँ से यहाँ तक बना लेते हैं। अब देखिए हम यहाँ से एक एक करके यहाँ तक आ गए हैं। अब यहाँ पर जहाँ तीन चेन बनाए थे तो इसका बीच वाला चेन पे यहाँ पर फिर हम इस चेन पे तीन चेन बनाएंगे। देखिए एक, दो और एक, तीन, यहाँ तीन चेन बना लेंगे। फिर यहाँ पर अब देखिए यहाँ पर दो चेन हो गया है, तो इस दो चेन को हम एक एक करके बनाएंगे। एक, फिर इसमें भी एक बनाएंगे।
तो देखिए यहाँ पर दो चेन बन गया। अब इसमें फिर तीन चेन बनाएंगे। इस तरह से तीनों चारों कोना में जो है तीन तीन चेन बनाते जाएंगे और आगे सब में एक एक चेन बनाएंगे। तो ये एकदम चकोर बन जाएगा, बहुत ही खूबसूरत। तो देखिए यहाँ पर हम बना करके थोड़ा सा नमूना रखे हैं। तो इस तरह से बनाते जाएंगे तो हमारा ये चकोर बनते जाएगा और बहुत ही जब बहुत पूरा बड़ा हो जाएगा तो ये बहुत ही खूबसूरत दिखने लगेगा। आप इसको जितना बड़ा चाहें उतना बड़ा बना सकते हैं और ये बहुत खूबसूरत दिखेगा। तो यहाँ पर देखिए हम बनाए हैं और इस तरह से आप इसको बनाते जाइए, बड़ा करते जाइए तो ये बहुत सुंदर लगेगा। तो दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.